हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आज के एक और नई वीडियो में। तो आज हम पढ़ने वाले हैं अलैंगिक जनन के लाभ और अलैंगिक जनन से हानियाँ। तो चलिए सबसे पहले अलैंगिक जनन के लाभ देख लीजिए। नंबर एक है, यह एकल जनक द्वारा होता है, अतः इसमें दूसरे जनक जीव की आवश्यकता नहीं होती है और जनन के निश्चित होने की संभावना अधिक होती है। एक बार और नंबर एक देख लीजिए, यह एकल जनक द्वारा होता है, अतः इसमें दूसरे जनक जीव की आवश्यकता नहीं होती है और जनन के निश्चित होने की संभावना अधिक होती है। अब नंबर दो देख लीजिए, यह जनन विभाजन असूत्रण समसूत्रण जैसी सरल विधियों द्वारा होता है। नंबर दो एक बार और देख लीजिए, यह जनन विभाजन असूत्रण समसूत्रण जैसी सरल विधियों द्वारा होता है। अब नंबर तीन देख लीजिए, इसमें गुणन तीव्र दर से होता है क्योंकि इसमें युग्मक निर्माण, निषेचन, भ्रूणीय विकास आदि क्रियाएं नहीं होती है। नंबर तीन एक बार और देख लीजिए, इसमें गुणन तीव्र दर से होता है क्योंकि इसमें युग्मक निर्माण, निषेचन, भ्रूणीय विकास आदि क्रियाएं नहीं होती है। अब नंबर चार देख लीजिए, एकल जीव द्वारा अनेक संततियों का निर्माण होता है। नंबर चार है, एकल जीव द्वारा अनेक संततियों का निर्माण होता है। अब नंबर पाँच देख लीजिए, संततियाँ आकारिकी व आनुवंशिकी में जनक के समान होती है। नंबर पाँच एक बार और देख लीजिए, संततियाँ आकारिकी व आनुवंशिकी में जनक के समान होती है। अब नंबर छः देख लीजिए, यह अनेक जीवों के प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपना अस्तित्व बनाए रखने में सहायक होता है। नंबर छः एक बार और देख लीजिए, यह अनेक जीवों को प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपना अस्तित्व बनाए रखने में सहायक होता है। अब अलैंगिक जनन से हानियाँ देख लीजिए। नंबर एक है, इसमें अर्धसूत्री विभाजन नहीं होता है और युग्मकों का संलयन भी अनुपस्थित होता है, अतः नई प्रजातियों का विकास नहीं होता है। एक बार और नंबर एक देख लीजिए, इसमें अर्धसूत्री विभाजन नहीं होता है और युग्मकों का संलयन भी अनुपस्थित होता है, अतः नई प्रजातियों का विकास नहीं होता है। अब नंबर दो देख लीजिए, अलैंगिक जनन की उद्विकास में कोई भूमिका नहीं होती है क्योंकि विभिन्नताएं नहीं पाई जाती है। एक बार और नंबर दो देख लीजिए, अलैंगिक जनन की उद्विकास में कोई भूमिका नहीं होती है क्योंकि विभिन्नताएं नहीं पाई जाती है।
अब नंबर तीन देख लीजिए, तीव्र दर से गुणन के कारण जीवों की संख्या बहुत तेजी से बढ़ती है। नंबर तीन एक बार और देख लीजिए, तीव्र दर से गुणन के कारण जीवों की संख्या बहुत तेजी से बढ़ती है। अब नंबर चार देख लीजिए, इस जनन की निरंतरता से जननिक रूप से दुर्बल संतति उत्पन्न होती है। नंबर चार एक बार और देख लीजिए, इस जनन की निरंतरता से जननिक रूप से दुर्बल संतति उत्पन्न होती है। अब नंबर पाँच देख लीजिए, अलैंगिक जनन द्वारा उत्पन्न जीव परिवर्तनशील वातावरणीय दशाओं के लिए कम अनुकूलित होते हैं। नंबर पाँच एक बार और देख लीजिए, अलैंगिक जनन द्वारा उत्पन्न जीव परिवर्तनशील वातावरणीय दशाओं के लिए कम अनुकूलित होते हैं। तो फ्रेंड्स आपने देख लिया अलैंगिक जनन के लाभ और अलैंगिक जनन से हानियाँ, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल यूपी बोर्ड में पूछा जाता है। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, आप मेरे Telegram Channel को भी सब्सक्राइब जरूर करें, आपको डेली वहाँ पर भी वीडियो मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।